मैं हूं के के जेड, आप देख रहे हैं मेरा channel KKzNITianstechnical। तो आज हम बात करेंगे Filmora के कुछ और पॉइंट्स के बारे में, ठीक है। क्योंकि हम अभी Filmora की सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं तो अभी Filmora की ही सीरीज़ के बारे में बात करेंगे, जो जो इसके पॉइंट्स होंगे, ठीक है। तो, तो आज प्रीवियस Video में हमने देखा था कि कैसे आप किसी, किसी भी Video फाइल के अंदर आप किसी भी, किसी भी ऑडियो फाइल को और Video फाइल को सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है, डिटैच कर सकते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या था कि दो फाइल को यदि एक ही Video फाइल के ऑडियो फाइल को और Video फाइल को आप अलग-अलग कर सकते थे, ठीक है। लेकिन हम आज के वीडियोस में देखेंगे कि कैसे आप किसी भी जो ऑडियो फाइल या Video फाइल दोनों यदि का ग्रुप भी है तब भी आप कैसे आप किसी भी Video फाइल को कट कर सकते हैं, ट्रिम कर सकते हैं या स्प्लिट कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली आज हमारा Video क्या है कि हम किसी भी Video को, एक Video है आपके पास तो उसको आप कैसे बीच से कट कर सकते हैं, ट्रिम कर सकते हैं, स्लिप कर सकते हैं, ठीक है। ये आपके पास है। तो आप सबसे पहले क्या कीजिए कि इस Video को आप ट्रैक पे लाइए। मैंने बताया कि आउटलाइन है, आउट आप, आपके पास यहाँ पर ट्रैक जो है, ट्रैक्स को आपको लाना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि आपका टाइम, टाइम लाइन है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ट्रैक को लाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप इसके ऊपर कुछ काम कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे आप ड्रैग करके आप ड्रॉप करोगे टाइमलाइन पे, तो जैसे टाइमलाइन पे आप ड्रॉप करोगे उसके बाद आपका क्या होगा, स्क्रीन जो होगा प्ले होने के लिए स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ से आप प्ले स्टॉप ऑप्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपके बहुत सारा ऑप्शन है, तो आप यहाँ से देख के भी आप चीज़ों को कर सकते हैं। यहाँ पर फुल स्क्रीन भी कर सकते हो, ऑडियो को मैनेज कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बहुत सारा ऑप्शन है, जूम इन जूम आउट कर सकते हो, ठीक है। तो हाँ, आज हमारा एजेंडा है कि हम कैसे किसी Video को हम कट करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ से Video को कट करूँगा यहाँ से। तो आप सिंपली आपको जब ट्रैक्स आ जाएगा तो आप यहाँ पर ऑडियो वाले जो, जो आपका टाइमलाइन के कर्सर को आप यहाँ पर लाइए, मैं यहाँ से Video को कट करूँगा। देखिए अभी यहाँ पर जो चीज़ें दिखा रही है, यहाँ पर कोई भी चीज़ें अभी एक्टिव नहीं दिखा रही है, ठीक है। तो क्योंकि अभी डिससेलेक्टेड है आपका जो ट्रैक्स है वो, ठीक है। अभी देखिए मेरा जो कर्सर है वो ट्रैक्स के दूसरे लोकेशंस पे है। तो सिंपली मैं क्या करूँगा, यहाँ पर अपने ट्रैक्स के ऊपर क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पर जो इसका आउटलाइन है उसके ऊपर ग्रीन का आ गया, मतलब हमने क्या किया है, किसी ट्रैक्स को भी सेलेक्ट किया है, ठीक है। एक बार इस Video को मैं दिखा देता हूँ, बहुत अच्छी वीडियोज़ है, आप देख लीजिए।
It's very nice.
तो जितना हो सके आप Video एडिटिंग के लिए जितने हो सकते हैं एच डी फुटेज का यूज़ कीजिए, किया कीजिए, ठीक है। आपको ऑनलाइन बहुत सारे फ्री फुटेज मिल जाएंगे, आप उनका यूज़ किया, किया कीजिए ताकि आपकी एडिटिंग बहुत अच्छे से समझ में आने लगे चीज़ों को, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर देखिए अभी ट्रैक, ट्रैक अभी आउटसाइड था मेरा, मतलब मेरा कर्सर आउटसाइड था। जब मैं ट्रैक के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए इसका आउटलाइन पे ग्रीन एक बन जा रहा है, ठीक है, आउटलाइन ग्रीन बन जा रहा है, मतलब ये सेलेक्टेड है। और जैसे मैंने सेलेक्टेड किया ये सब चीज़ें एक्टिव हो गई, ठीक है, मतलब मैं इस ट्रैक्स के अंदर इन सब प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो आपके पास यहाँ पर एक कट का जो साइन आ रहा है, ठीक है, कट का साइन, यही इसी को हम स्प्लिट बोलते हैं, ठीक है। मतलब आप किसी भी Video को बीच से कहीं से भी काटा हुआ है कर्सर को, ठीक है, तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर ग्रीन आउटलाइन बन जाएगा, ठीक है। देखिए ग्रीन सेलेक्टेड दिखा रहा है, ठीक है, मतलब ग्रीन आउटलाइन आपका बन जाएगा। मतलब ये क्या है कि ये है कि आप इस ट्रैक को अभी क्लिक कर चुके हो, ठीक है। मतलब जैसे ही आपने इसकी ट्रैक को क्लिक किया तो आपने देखा होगा कि इसके ऊपर जो भी चीज़ें आपके पास ऑप्शन दिखाई दे रही है ये सब चीज़ें एक्टिव हो गई है। मतलब क्या होता है कि अब हम इस इस ट्रैक्स में इन सब प्रॉपर्टी का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आज हम बेसिकली Undo, Redo, डिलीट और जो स्लिप्ट ऑप्शन है उसका हम देखेंगे, ठीक है। स्लिप का मतलब ये होता है कि आप किसी भी Video को कट कर सकते हो, ठीक है, बीच से कोई भी एक Video को बीच से कट कर सकते हो, स्लिप कर सकते हो या फिर ट्रिम कर सकते हो, ठीक है। कटिंग करना मतलब बीच से ही। तो जैसे इसके ऊपर आप सेलेक्टेड है और आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पर देखिए इसका, इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल बी, कंट्रोल बी से भी आप कर सकते हो, आप स्लिप करना चाहते हो तो, ठीक है। यहाँ पर सिंपली क्लिक कर दीजिए। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो देखिए आपके पास जो जो ऑडियो Video ट्रैक्स है वो कट हो गया है, देखिए कट हो गया यहाँ पर, ठीक है, कट हो गया। अब आप क्या चाहते हो कि फिर बीच से मैं यहाँ पर से कट कर दूँ, ठीक है, यहाँ पर से मैं कट कर दूँ इस Video को, ठीक है। यहाँ पर सिंपली आपको आपका जो कर्सर है उसको यहाँ पर लाना पड़ेगा आपके ट्रैक के ऊपर, ठीक है। उसके बाद फिर से आप इसके ऊपर क्लिक कर दो। जैसे क्लिक करोगे तो देखिए आपका ये फिर से कट हो गया ऑडियो, ठीक है। तो इस तरीके से आप ऑडियो को कट कर सकते हो, ठीक है। आपका ऑडियो, कोई भी ऑडियो आप जैसा चाहे वैसा कट कर सकते हो, ठीक है। अभी तो यहाँ पर ऑडियो Video फाइल दोनों कंबाइन है, ठीक है। दो अभी तो जो ऑडियो Video फाइल है कंबाइन है, मैं चाहता हूँ कि सेपरेट कर देता हूँ, पहले डिटैच कर देता हूँ, ठीक है। डिटैच कर दिया तो देखिए यहाँ पर आपका ऑडियो फाइल आ गया, ठीक है। ये देखिए ऑडियो फाइल, ये Video फाइल, इसका Video फाइल ये है, इसका ऑडियो फाइल ये है। देखिए Video फाइल जो Video वाला ऑप्शन है उसके ऊपर Video फाइल है, जो ऑडियो वाला ऑप्शन है इसके ऊपर ऑडियो फाइल है, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि सिर्फ इस ऑडियो फाइल को मैं कट करूँ, ठीक है, इस ऑडियो फाइल को, इस ऑडियो फाइल को कट करूँ, ठीक है। इस ऑडियो फाइल को कट करूँ तो उसके लिए भी मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जाना पड़ेगा, ठीक है, स्लिप करना पड़ेगा या फिर ड्रीम या फिर कट करना चाहता हूँ मैं, ठीक है, बीच से। तो देखिए ये ऑडियो फाइल भी कट हो गया, ठीक है। तो इसी तरह आप इन चीज़ों को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। चाहे कंबाइन में होगा ऑडियो Video फाइल तब भी, ग्रुप में होगा तब भी आप कट सक, कर सकते हो। यदि सेपरेट कर दिया है, डिटैच कर दिया है, सेपरेट कर दिया है ऑडियो फाइल को Video फाइल को, तब भी यार उन, उन सबको सेपरेट कट कर सकते हो, स्लिप कर सकते हो, ड्रीम कर सकते हो, ठीक है। अब हम देखते हैं, अभी तो रेडू होगा नहीं क्योंकि हमने अभी कुछ आगे का कुछ काम ही नहीं किया है, ठीक है। तो अंडू करके देखते हैं जो प्रीवियस में जैसा हमारा ऑडियो ट्रैक पहले था वैसा बन जाए, ठीक है। तो हम अंडू करेंगे, इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल जेड, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक करते जाइए, क्लिक करते जाइए, क्लिक करते जाइए, तो आपका जो जो फाइल है आपका अंडू होते जाएगा, जैसे पहले था वैसे होते जाएगा। देखिए अंडू पे क्लिक कर रहा हूँ मैं तो होते जा रहा है, ये देखिए, ये देखिए होते जा रहा है वो अभी, ये देखिए, तो जैसे फाइल था वैसे हो गया, ठीक है।
Redo तो आपको पता है कि फिर से मैंने जैसे फाइल बनाया था, कट किया था, वो फिर से वैसा होते जाएगा, ठीक है। देखिए, ये देखिए, ठीक है। तो Undo Redo का तो ऑप्शन आपको पता है, ठीक है। तो इसके लिए आपको शॉर्टकट की होता है कंट्रोल वाई, तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। जैसे आपने पहले कट किया था वैसे होते जाएगा, आप रेडू पे क्लिक करोगे तो, ठीक है। तो फिलहाल मैं अंडू करते जाता हूँ, फिर मैं एक, एक ऑप्शन आपको बता देता हूँ। इस चीज़ों को धीरे धीरे सीखिए और एडिटिंग करते रहिए ताकि आपको जल्दी से चीज़ें समझ में आने लगे, ठीक है। मैंने यदि आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस को नहीं देखा है तो मेरे प्रीवियस Video को जाके देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद एक ऑप्शन आता है आपके पास डिलीट का, ठीक है। डिलीट का ऑप्शन आता है तो सबसे पहले ऐसे अभी देखिए अभी एक्टिव नहीं हो रहा है, लेकिन जैसे ऊपर आप ट्रैक के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर ग्रीन आउटलाइन आ जाएगा, उसके बाद एक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ पर आप डिलीट कर दोगे, इसके ऊपर डिलीट का ऑप्शन कर दोगे तो आपका ट्रैक डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल मुझे लगता है कि आपको Video समझ में आ गया होगा। आज हमने चार टॉपिक को कवर किया है, इसमें आपका अंडू है, रेडू है, फिर डिलीट है, फिर स्लिप्ट है, इसकी को हम ट्रिम बोलते हैं, ठीक है, ट्रिम बोलते हैं, इसको हम कट बोल सकते हैं कि किसी भी फाइल को बीच से हम कट कर सकते हैं, किसी भी ऑडियो फाइल को। यदि वो फाइल ग्रुप में है ऑडियो Video के तब भी हम उसको कट कर सकते हैं, यदि वो सेपरेट डिटैच हो चुका है, सेपरेट हो चुका है ऑडियो फाइल और Video फाइल में, तब भी हम उसको कट कर सकते हैं। तो फिलहाल मुझे लगता है कि आपको Video पसंद आया होगा। यदि आपको हमारी Video पसंद आए तो प्लीज़ यार एक चैनल को लाइक जरूर कर देना और आ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करो और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियोज़ में। तब तक के लिए गुड बाय।